हे गाईस अब लोग कैसे हो टेक सावन यूट्यूब चनल से मैं समराट तो ये वीडियो में जो है most interestingly जो कुछ दिन पहले Redmi Note 11T 5G लांच हो इसका साथ कॉमपरेजन होगा Moto G51 5G का क्योंकि दोनों फोन को अगर आप देखिएगा दोनों ही 5G फोन तो है और प्राइस काटागोरी में बहुत इसी आदा डिफरेंस तो है पट फिर भी आगा देखिएगा बेस बेस बेरियेंट वाइस दोनों फोनी कापी आपी आच्छा है क्योंकि आगर आप देखिएगा Redmi Note 11T 5G जो है ये आपको देखने को मिल जाएगा 17,000 रूपिया से सुरू होते हुए 6GB RAM, 400GB इंटरनल की साथ पट सेम टाइम अगार आप Moto G51 5G को देखिएगा इसके बेस बेस बेरियेंट जो 4GB RAM 400GB की साथ शुरू रहा है और 15,000 रूपिया दाम राखा गया हाला कि इसका आपार में कोई भेरियेंट ही नहीं है, एक 6GB RAM भेरियेंट मोटो G51 का होना चाहिए था पट जो चीज देखने को नहीं मिल रहा है क्योंकि मोटो का आगाज ये फोन का 6GB भेरियेंट होता ना तो ये कॉम्प्रेजन करना भी आसन होता और लोगों को डेकुमेंड करना भी कापी ज्यादा आसन हो सकते था बाट फिर भी दो फोन का अंदर कॉम्प्रेजन देख ली जैन आपको पता चलाएगा आपके लिए कौन सा फोन साही होने बाला है तो चलिए देख लेते कॉम्प्लिट वीडियो तो दोस्तों सबसे पहले दोनों फोन का डिजाइन एंड बील्ड क्वालिटी को पर गौर क्या जाए बेसिकल ये दो फोन ही 15,000-20,000 की बीच का फोन है तो इस कैटेगोरी की अंदर आगर आग 5G फोन है तो 5G फोन होने पाड जो 5G पॉसर का प्राइज है ये ज्यादा है होता है इसलिए इस बज़ेट में आपको ग्लास बैक देखने को नहीं मिलेगा ये नार्माल है दोनों फोनी प्लास्टिक बिल डिजाइन की सातर है बट डिजाइन की मामले में आगा का आपको युजरा मामले में आजकर बहती आच्चा काम का रहे इसलिए को Redmi Note 11 & 5G की मामले में बन धेखिए है मतलब डिजाइन-दे आपको प्रिमियूम फ मतलब डिजाइन का आपको देखने को मिलेगा ये कपी ज्यादा आइफॉनिस आइफॉनिस एक मतलों का देखने को मिल जाएगा फिजिंगाल ओबर्वीव बात कि आ जाए तो दोनों पोन में टायप-c charging port देखने को मिलागा दोनों में साइट-mount fingerfin देखने को मिलागा अन्दोनों में secondary noise cancellation and mic भी देखने को मिलागा जो चीज को ऐप्रीसेट भी कारना चाहिए इसका बहर में शाओ-me को फोन म जाने का पहले बात बोलना चाहतों आप लोग भीडियो देखते हो बहुंद चैनल को subscribe नहीं करते हुँ इसके लिए देखिए चैनल में viewers तुद सब्सक्राइब कर a few 1% पी निशे चल रहे हैं इसलिए रिकॉस्ट करो प्रीज चैनल को दोस्तों सबसे नेक्स दोनों फोन का डिस्प्ले को लेकार बात करते हैं तो सावमी का ये फोन में 6.6 इंच का फूल एचडी प्लस रेजलेसान का एक IPS LCD डिस्प्ले देखने को में लगा 5 छोल की साथ और 90 हज का डिफ्रेश रेट आपको देखने को में लगा ये डिस्प्ले में कौनिंग गोई लागा थी का पोटेक्सान देखने को मिलागा तो Xiaomi ये बाजेट में चाहे तो Xiaomi एक AMOLED डिस्प्लेय दे सकता था पट जितना मुझको लाग रहा है Xiaomi का Redmi Note 10 Switch को जहे एकदम किल नहीं कारना चाहता है इसलिए हो सकते ये फोन में IPS LCD दिया सब कुछ लेकर आगा देखा जाए बट बट मिनिमुम 120 हर्च का एक रिफ्रेस रेट का डिस्प्लेय देना चाहिए था जो Xiaomi के लिए पॉसिबेल था ये चीज़ भी नहीं दिया बट फिर भी 90 हर्च की साथ ये डिस्प्ले भी एक आच्छा डिस्प्ले आपको देखने को मिल सेम टेम मोटरोला जो है बहुती आच्छा काम किया मोटरोला ये फोन में 6.8 इंच का एक टॉल डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा फुल एस्टी प्लस रेजिलेशन की साथ इधर भी आपको पांच होल देखने को मिल जाएगा बट 120 हर्च रिफ्रेस रेट आपको देखन दोस्तों नेक्स्ट आगा दोनों फोन का रेम एन इंटनल स्टोरेज देखेंगे दोनों मीं LPDDR4x रेम देखने को मिल जाएगा दोनों फोन का स्टोरेज टाइप की बात क्या जाए तो note 11 T में आपको UFS 2.2 स्टोरेज देखने को मिल जाएगा अट सेम टाइम मोटरोला का ये फोन में UFS 2.1 and 2.2 का बीज में एक ताइप का स्टोरेज है ये यूज किया गया जो भी कापीज ज्यादा अच्छा आपको इधार स्पीड में काम करते देखने को मिल जाएगा नेक्स्ट अगा दोनो फोन का हम लोग कैमेरा कीव पर गौर करेंगे तो दोनो फोन का कैमेरा सेटप कापी ज्यादा सिमिलर है दोनो में प्राइमारी कैमेरा 50 मेरा पिक्सेल का देखने को मिल गाए अपाच चारे 1.8 की साथ यह जो है सामसांग का जे एन वान सेंसर देखने को मिल गाए परस्टनली मेरा बात किया जाए तो मुझको यह ज्यादा आच्छा आपको देखने को मिल जाएगा ज्यादा आड़न्टेज जो है आपको देखने को मिल गाए शाव मी की पास क्यों विकाज आप देखिएगा सामी का जो कैमेरा अप्टिमाइज सान है यह कापी ज्यादा एग्रेसिब देखने को मिलता है क्योंकि इंडिया जो कॉन्टिस आनी इंडिया नोय दर की साथ पांची एन कवंट्रास्टि आपको फिक्टर देंगुक से है छोकाफ के पसंद्राइबा mires लोग्टत अेघ़ोंकर पॉमिके पॉठोंपर देन है अगरा इडित कर लेंगे अच्छा कासा पिक्चर क्लिक करके देदेगा और लो लाइट में उतना काम का यह आपको देखने को नहीं मिलेगा इसका बहर में दोस्तो मोटरला का फोन में दो में पिक्चल का एक आपको अच्छा शल्डां के इसका बहर में आज रहत का फुल्टर का यह झालार फीर्टर की इबिए अपको आपको देखने को है इसका आप अगर्शुड्य इसका साथ आप देखेगा दोनों में दोनों चनली में इसका पाता है Xiaomi का ये फोन में नहीं है और दोस्तों दोनों फोन में ही जो है surprisingly जो है किसी तरह आपको फोर के वीडियो रेकोट का support देखने को नहीं मिलेगा और इसका पीचार रीजन है दोनों फोन का processor तो Mediatek Diamond City 810 processor आपको देखने को मिलेगा Redmi Note 11 T 5G में no doubt ये काफी ज्यादा capable processor है अब benchmarking score देखकर ये आपको पाता चाल रहे है overall में बहुत ही एक आच्छा आपको performance देखने को मिलेगा बाट ये processor के अंदर 4K वीडियो रेकोट का support नहीं है सेम टाइम अगारद देखियेगा Moto G50 1 में देखने को मिलेगा Snapdragon 480 plus processor तो ये processor का benchmarking score है आपको 3,000,000,000,000,000,000 की बीच में generally इसका score आते देखने को मिलता है और अबराल इसका भी अगर benchmarking score देखेंगे GPU का यह भी बहुत ही तागरा देखने को मिलता है दोनों का almost similar kind का यह आपको GPU score देखने को मिलागा तो दोनों PSR जो है आपको देखिएगा ओबराल में काफी ज्यादा अच्छा तो है बाट 4K video record का सापको दोनों PSR की आंदर ही नह बाट चार्जिंग की मामने में थोड़ा आलागे मोटोला का यह फोन में 20W का चार्जर एरप्टर देखने को मिलागा जिससे यह फोन चार्ज होने में 2 घंटे की आसपस टाइम ले लेगा सेम टाइम जो है Redmi Note 11 T5G में 33W का चार्जर एरप्टर देखने को मिलागा जिसससे काफी सबसे टरातरा का फीचार देखने को मिलता है एक टाइम था जब MIUI काफी स्वयादर एड़ण्स टारा यह त्याह Ciao create Kerry संट की तेलि में 23 da retirments यह अदराई प्रॉर आएक सब्वागे कंसिंधैं i.e.e.e.r Friends विद मोटरोला का कापी कास्टोमाइज फीचर की साथ, जो चीज मुझको बहुत ज्यादा पसंद है, क्योंकि मैं मोटरोला का G4 यूज किया, G5S प्लस अभी यूज कर लाँ, तो अबराल जो आपको सब्टेर एक्सप्रियेंस की मामले में, मोटरोला आपको बहुत आच्छ आपको कौन सा फोन लेना चाहिए, मेरा परसनल पसंद अगर बात किया जाए, तो मैं मोटरोला का ही चूज करूंगा, बट एक इधार कैच है, कैच किया है, बोलता हूँ, तो देखिए, मोटरोला चूज करने का रिजन सबसे पहलो, 120H रिफ्रेज रेट, प्लस इधार जो उस टैम में जाकर, मैं चाहूँ तो ये फोन का अराम सिक रूट करके कस्टम रॉम इंस्टल कर सकते हूँ, जो ये फोन का लाइब और भी ज्यादा एक्स्पेंड करने में हेल्प करेगा, ये एक रिजन है, मेरा मोटरोला का ये फोन चूज करने का, बट, मोटरोला का ये इसलिए हम लोग एक्सपेंड करेंगे, मोटरोला जल से जल ये फोन के 6GB वेरियंट लांज करें, ओबर अल दोनों फोन आच्छा है, आपको जो पसंद है और चूज कर लिजे, क्यूंकि सावमी का फोन का भी एक्सप्रेंस आपका अच्छा मिलेगा, मोटरोला से भी आच् उसको दवा दीजेता, आपको भी इसतरा वीडियो मिलते रहें, हम लोगों को भी जो चैनल बुरो करने में हेल्फ हो जाएगा, ये वीडियो से आर कीजे, फ्रेंड, कलिक मेंबर, फैमिली मेंबर की साथ, फिर एक निया वीडियो मुलाखातों नहीं जा रहें, तब तक ल बाइ बाइ